ईरान में हिजाब विवाद ने काफी तूल पकड़ लिया है, लेकिन अब ये विवाद केवल ईरान तक सीमित नहीं रह गया, बल्कि दुनिया भर में अलग-अलग जगहों पर ईरानी महिलाओं के समर्थन में लोग आवाज उठा रहे हैं। ये आवाज अब भारत में भी सुनाई दे रही है। हाल ही में बॉलीवुड एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा ने सोशल मीडिया पर ईरान की महिलाओं के समर्थन में एक पोस्ट लिखा, लेकिन उनके ऐसा करते ही उस पर विवाद शुरू हो गया। क्या है पूरा मामला, बात करेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम स्वर्णा और आप देख रहे हैं Uncut. हिजाब विवाद को लेकर ईरान सहित दुनिया भर में महिलाएं अलग-अलग तरीकों से आवाज उठा रही हैं। इस मामले पर बॉलीवुड एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाला, जिसमें उन्होंने ईरान में महसा अमीनी की मौत के बाद हो रहे विरोध प्रदर्शन में शामिल महिलाओं के नाम एक संदेश लिखा। तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि प्रियंका चोपड़ा ने उस पोस्ट में ऐसा क्या लिखा। तो उन्होंने लिखा कि ईरान और दुनिया भर में महिलाएं खड़ी हो रही हैं, अपनी आवाज़ उठा रही हैं। महिलाएं सार्वजनिक तौर पर अपने बाल काटने से लेकर कई अलग-अलग तरीकों से विरोध प्रदर्शन कर रही हैं। ये सब महसा अमीनी के लिए हो रहा है, जिन आवाज़ों को ज़बरदस्ती दशकों तक चुप रखा जाता है, जब वे बोलती हैं तो ज्वालामुखी की तरह फूटती हैं और उन्हें रोका नहीं जा सकता। वो आगे लिखती हैं कि मैं आपके साहस और आप जो पाना चाहती हैं उसे देखकर हैरान हूँ। पेट्रियार्कल सिस्टम को चुनौती देना और अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करना, अपनी जान जोखिम में डालना आसान नहीं है, लेकिन आप साहसी महिलाएं हैं जो हर दिन ऐसा कर रही हैं, चाहे इसके लिए कीमत कुछ भी चुकानी पड़े। अंत में उन्होंने लिखा कि यह तय करने के लिए कि इस आंदोलन का दूर तक क्या प्रभाव होगा, हमें उनकी आवाज़ों को सुनना चाहिए। उन्होंने ये भी लिखा कि इस लड़ाई में वो उन महिलाओं के साथ खड़ी हैं। बस फिर क्या था, प्रियंका चोपड़ा के इस पोस्ट के बाद सोशल मीडिया पर उन्हें घेरना शुरू कर दिया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि प्रियंका ने कुछ गलत तो नहीं कहा, तो क्यों उनके इस पोस्ट की आलोचना की जा रही है? तो दरअसल लोगों का कहना है कि जब इंडिया में हिजाब को लेकर विवाद खड़ा हुआ था, उस समय वो चुप रही थी। लोगों ने उनसे सवाल किया कि उस समय प्रियंका चोपड़ा ने कुछ क्यों नहीं कहा। लेकिन वहीं कुछ ऐसे भी लोग थे जिन्होंने उनके इस पोस्ट को अप्रिशिएट किया। फिल्म निर्माता अशोक पंडित ने ट्वीट कर प्रियंका को सपोर्ट किया। तो प्रियंका चोपड़ा के पोस्ट के बाद उनके अगेंस्ट और सपोर्ट दोनों में लोग सामने आए। लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ था जब प्रियंका चोपड़ा ने कुछ पोस्ट किया हो और उसकी आलोचना ना की गई हो। साल 2019 में जब सी ए ए एन आर सी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हो रहा था और देश भर में हिंसा की खबर आ रही थी, उस समय भी प्रियंका चोपड़ा ने अपनी आवाज़ बुलंद की थी। उस समय भी उनके पोस्ट की आलोचना की गई थी। जेंडर रिलेटेड टॉपिक्स पर तो वो आए दिन लिखती हैं और मुखर होकर बोलती हैं। इसके अलावा 26 फरवरी 2019 को बालाकोट में भारतीय वायुसेना की एयर स्ट्राइक के बाद प्रियंका चोपड़ा ने ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने सिर्फ जय हिंद लिखा था। उसके बाद भी उनकी काफ़ी आलोचना की गई थी। तो ऐसा पहली बार नहीं हुआ जब प्रियंका चोपड़ा को उनके पोस्ट को लेकर घेरा जा रहा है। इससे पहले भी ऐसे कई वाकया हो चुके हैं जब उनके साथ ऐसा हुआ है।
तो ये तो रहा पूरा मामला। अब इस मामले को लेकर आपकी क्या राय है? क्या आप भी ऐसा सोचते हैं कि हमारे देश में जो सेलिब्रिटीज़ हैं वो सेलेक्टिव टॉपिक्स पर ही बोलते हैं? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें Uncut को। मैं थी स्वर्णा झा, Uncut के लिए।